तो मैं बोला कि सर मुझे तो ऑटो चलानी नहीं आती, बल्कि मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस है।
में वो हो गया। और जो डीएल जो लाइसेंस है, लाइसेंस में हमको ऑटो का लाइसेंस ज़रूरी नहीं है, इसमें अपना हिसाब से काम कर सकते हैं कोई भी टाइम पे, नाइट शिफ्ट हो, मॉर्निंग शिफ्ट हो या फास्ट शिफ्ट, सेकंड
ज्वाइनिंग फ़ीस लिया है ना, तो अभी मैं उनकी गाड़ी जो चला रहा हूँ अपने घर के पास ही खड़ा कर रहा हूँ। के लिए जो है छब्बीस हज़ार मिलता था। पढ़ाई करके पार्ट टाइम करना चाहते हैं वो बंदे लोग ना बहुत ज़्यादा इधर कर सकते हैं।
okay plus तो अगर कोई नया आदमी इसमें ज्वाइनिंग होना चाहते हैं उसको रेंट पे काम करना चाहिए या सैलरी पे? स्वागत है गाइस आप सभी को और एक नया video में। आज का वीडियो हम आपके लिए, अगर आप टैक्सी ड्राइवर हो या बस ड्राइवर हो या ट्रक ड्राइवर हो या खुद ऑटो ड्राइवर हो, आपके लिए ये वीडियो बहुत ही स्पेशलिटी और बहुत ही इन्फॉर्मेशन वीडियो है। जो कंपनी के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं वो कंपनी आपको डायरेक्ट 25,000 salary देती है। आज के समय पे मार्केट के हिसाब में जो वैल्यू है उसके हिसाब से इस कंपनी ने ड्राइवर के बहुत ही बढ़िया एक ड्राइवर को salary दिया हुआ है। इसमें joining कैसे होना है, इसमें कितना joining बोनस आपको मिलता है, कितना इंसेंटिव मिलता है, यहाँ तक कि आपको डिस्क्रिप्शन पर कॉन्टैक्ट नंबर और इनका लोकेशन सब कुछ ए टू जेड डिटेल्स इस video में आपको मिलने वाला है। ये वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। सो गाइस, भैया को मैं ए टू जेड क्वेश्चन करूंगा, ए टू जेड क्वेश्चन पूछूंगा, आप स्टेप बाय स्टेप सुनते रहें। और ये जो भी भैया ने बहुत दिन से joining किया हुआ है, तो चलिए जो भी डिटेल्स है भैया से पूछते हैं। नमस्ते सर, आप वैसे इस कंपनी में कितना दिन से joining कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं इस कंपनी में?
लगभग मैं एक सिक्स सेवन मंथ से कर रहा हूँ।
सिक्स सेवन मंथ से कर रहे हैं। और इसमें आप किसी को अगर कुछ मालूम नहीं है, कोई अगर नया बंदा इसमें joining होना चाहता है तो उसको कैसे कांटेक्ट करना चाहिए, कैसे इसमें joining होना चाहिए?
मतलब कि मैं भी एक पिछले छः महीने से जो है बग़ैर काम के मैं घूम रहा था सड़क पे, काम के लिए ढूंढ रहा था, कहीं भी salary सेटिस्फैक्शन नहीं होता था।
हम्म, ओके
लेकिन फिर भी जो है इस कंपनी का जो पोस्टर मैंने देखा था जब चाय पीने के लिए बेकरी के पास गया हुआ था, तो उधर बहुत सारे पोस्टर्स चिपके हुए थे।
जी
तो उस पोस्टर को देखने के बाद चल भाई इसी को भी ट्राई करके देख लेते हैं बोल के ट्राई करके देखा मैंने। तो ट्राई करके कॉल करा तो ऑफिस को आने के लिए बोले, उधर गया तो जाके उधर बोले कि मुझे डेली इतना काम करना पड़ेगा बोल के बोल दिए थे। तो मैं बोला कि सर मुझे तो ऑटो चलानी नहीं आती, बल्कि मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस है बोल के बोला था मैं उनको। तो वो लोग बोले कुछ भी नहीं है सर, हम लोग ही आपको ट्रेन करेंगे बोल के बोल दिए थे।
अच्छा अच्छा जी।
तो इस इसके ज़रिए से मुझे क्या हुआ कि मुझे आसान हो गया कि जो काम मुझे पता नहीं था मैं उसके ज़रिए से मैं कमाने शुरू हो गया।
जी बिल्कुल जी
इसी में से मैं पच्चीस हज़ार बोल के तनख्वाह बोल रहे थे, लेकिन इसमें से मुझे बहुत सारे बेनिफिट्स भी मिले। लाइक जैसे कि एक आदमी को जमाने के लिए इतना बोनस बोल के मिलता है, तो उसी हिसाब से मैं जो बंदे बेरोज़गार जो रहता है उसको मैं लेके आके इसमें जमा किया, तो उनके ज़रिए से मुझे वो लोग भी काम करने लगे और कमाने भी लगे, उनके ज़रिए से मुझे रेफरल भी मिलने लगा।
जी जी बिल्कुल जी
तो आज के आज के माहौल में इस कंपनी से तो मुझे बहुत सारा बहुत कुछ अच्छा कुछ हुआ है।
हाँ सही बात है
ये नहीं है कि मैं ऐसे नहीं बोल सकता कि बंदे लोगों को कुछ नहीं आता है तो उन लोगों को नहीं लेते, सब कुछ चलता है इधर। आप लोगों को उधर लेके बुला के डॉक्यूमेंटेशन लेंगे आपके पास, डॉक्यूमेंट्स, बस सिंपली डॉक्यूमेंट्स पूछे मेरे पास, लाइक एक ड्राइविंग लाइसेंस पूछे हुए थे, आधार कार्ड पूछे हुए थे, PAN card and xerox copy भी चाहिए बोल के बोले थे।
जी हम्म इसमें मेन चीज़ जो है डीएल, आपको ऑटो का डीएल नहीं चाहिए, एग्जैक्टली आपको फोर व्हीलर जो नॉर्मल डीएल है, लाइसेंस है, वो होने से हो जाएगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रिकल व्हीकल है ऑटोमेटिक वाला, तो इसको कोई भी चला सकते हैं। दूसरा चीज़ भैया ने बहुत ही बढ़िया बात बोला, आपको अगर आप टैक्सी ड्राइवर हो या बस ड्राइवर हो, ट्रक ड्राइवर हो, आपको ऑटो चलाना नहीं आता है तो आपको यहीं पर ट्रेनिंग भी दिया जाता है। पाँच मिनट में अगर आपको दिखा देंगे एक बार चलाने के लिए तो एक ही बार में सीख जाते हैं इसको चलाने के लिए। तो दूसरा बात पूछते हैं, वैसे इसमें काम करने के लिए मैंने सुना है कि अपना हिसाब से काम कर सकते हैं कोई भी टाइम पे, नाइट शिफ्ट हो, मॉर्निंग शिफ्ट हो या फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट, या हम पार्ट टाइम करना चाहे या फुल टाइम करना चाहे, ऐसे इसके बारे में क्या है, ये सही है?
हाँ, इसके बारे में तो मैं स्टार्टिंगली जो जब मैं आके जमा हुआ था इधर, तो मुझे शिफ्ट वाइज के हिसाब से जो कंफर्टेबल शिफ्ट है तो उस हिसाब से मुझे ना दिन में काम करने में दिक्कत होती है बोल के मैं नाइट शिफ्ट मिलेगा तो कहीं भी कर ले सकते हैं बोल के घूमता था।
जी जी ओके जी
तो जब भी मुझे इस कंपनी में इवनिंग शिफ्ट भी है, इसमें पार्ट टाइम भी है, ऐसा बोल के मुझे कुछ सुनाई देने के वजह से मैं जाके उधर ज्वाइन किया था। तो उधर जाने के बाद मुझे पता चला कि हर फैसिलिटी का मतलब कि समझो जो भी जो नॉर्मली जो ऑटोस रिक्शास चलते हैं उसमें चलाने में दिक्कत होती है रोड पे, तो ये ऑटो इतना आसान है कि हम लोग बस एक ही स्विचेस में डाल के इलेक्ट्रिक व्हीकल है करने की वजह से, जैसे कि हम लोग एक्टिवा वगैरह चलाते हैं ना, उसी हिसाब से चलाना पड़ता है।
जी बिल्कुल जी। बिल्कुल जी बिल्कुल जी
और तो और मेन बात यह है कि मुझे चलाने नहीं आती थी गाड़ी ये, मैं इधर ही आके सब कुछ ट्रेन हुआ, एक ही दिन में ट्रेन हो गया, दस पंद्रह मिनट में ट्रेन हो गया था।
बिल्कुल जी। जी बिल्कुल जी।
बाद में एक गाड़ी दे के मेरे को खुद भेज दिए, बस इतना ही है।
बिल्कुल जी, ठीक है, ओके जी। और इसमें जब आपने joining किया है उस समय में कुछ joining फ़ी भी पे किया या इसमें फ्री joining है?
नहीं नहीं सर, ऐसे तो नहीं था। सच बोलो तो मेरे मेरे हिसाब से मैं जो था, मेरी जो हालात थी उस हिसाब से मुझे तो कंपनी बहुत साथ दी है। बल्कि इसमें ना तो joining फ़ीस लिया है, ना तो अभी मैं उनकी गाड़ी जो चला रहा हूँ अपने घर के पास ही खड़ा कर रहा हूँ, मतलब कि वो लोग रेंटल के हिसाब से दे रहे हैं, तो मैं उन लोगों को रेंटल पे करता हूँ गाड़ी के लिए।
ओके जी। ओके जी। ओके।
तो उस हिसाब से देखने गए तो मैं जब joining हुआ था उस तब एक रुपया भी joining फ़ीस नहीं था, बल्कि बिल्कुल मुफ्त में मुझे अंदर लेके काम दे के इसके ऊपर जो salary था, salary भी इनक्रेडिबल करके उसके साथ में मुझे बेनिफिट्स बहुत दिखाए थे ये लोग।
ओके ओके जी।
तो उसी हिसाब से मैं ये कंपनी के साथ आज तक चल रहा हूँ।
जी, यानी कि आपने पहले salary का हिसाब से काम किया, फिर जाके रेंट रेंटल में काम किया।
रेंटल में आया, हाँ।
ओके, जब आप salary का हिसाब में काम करते थे उस समय आपको salary कितना मिल जाता था?
तो स्टार्टिंग मुझे तो बोले थे कि आप सर बस मुझे इतने our log in करो, काम करो, तो हाँ दस घंटे टाइम, एक शिफ्ट जो है वो दस घंटे टाइम रहता है।
यानी कि दस घंटा। दस घंटा। ओके जी।
दस घंटे टाइम तो यूँ ही ऐसे चलते फिरते कहीं ना कहीं वेस्ट कर देते हैं हम लोग।
ओके
तो उसी हिसाब से दस आवर कुछ बड़ी बात नहीं है बोल के मैं इधर आके काम के लिए जमा, तो वो दस our log in our देने से मुझे महीना भर के लिए जो है छब्बीस हज़ार मिलता था।
जी जी। ओके, प्लस उसमें इंसेंटिव। हाँ ओके बिल्कुल जी।
इंसेंटिव वगैरह भी बहुत ज़्यादा थे इसमें। तो मैं बता रहा हूँ कि इसमें तो ऐसे बंदे होते हैं जो पढ़ाई करके पार्ट टाइम करना चाहते हैं, वो बंदे लोग ना बहुत ज़्यादा इधर कर सकते हैं।
ओके,
और तो और जो उम्र वाले लोग होते हैं, जो सीनियर सिटीजन्स होते हैं, उन लोगों को लिए ये गाड़ी जो है बहुत कंफर्टेबल है, वो लोग आराम से चला ले सकते हैं।
बिल्कुल जी, बिल्कुल जी। और सबसे बढ़िया मेन चीज़, आपको जो टाइम सही लगता है आप उसी टाइम पे कर सकते हो। नाइट शिफ्ट कर सकते हो, मॉर्निंग शिफ्ट कर सकते हो, फास्ट शिफ्ट कर सकते हो, जनरल शिफ्ट कर सकते हो, ऐसे टाइम टू टाइम कर सकते हो आप। और जैसे कि आपने रेंट में लेने के लिए बात किया था, salary में आपने कर चुका है ऑलरेडी काम इसमें, तो रेंट में आपको कितना आप इसमें रेंट पे करते हैं या रेंट पे लेने का टाइम पे कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट पे किया इसमें, इसका सिस्टम क्या है रेंटल प्लान का?
तो देखिए, रेंटल अगर अपने परफॉर्मेंस के ऊपर बेसिस पे है, बस उनके लिए इतने आवर्स बोल के काम करना रहता है।
अच्छा,
उस आवर्स पे काम करने के बाद बाकी जो दिन रहता है मैं चुपके ही बिताता हूँ। तो उस हिसाब से जो भी रहते हैं लोकल के भाड़े जो रहते हैं वो उसको मार लेता हूँ मैं। बाद में उनका जो डेली रेंटल है या मंथली रेंटल है वो अपने परफॉर्मेंस पे रहता है।
ओके जी,
तो उस हिसाब से मैं लेके जो भी है वीकली परफॉर्मेंस में मैं दिखा के जितना हो सके उतना कम दाम में मैं उनको रेंटल पे कर रहा हूँ।
ओके जी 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 सही बात है। और आपने तो रेंटल में ऑलरेडी कर रहे हैं, salary में salary में भी कर चुके हैं, तो अगर कोई नया आदमी इसमें ज्वाइनिंग होना चाहते हैं उसको रेंट पे काम करना चाहिए या salary पे, आपके हिसाब से, एक्सपीरियंस के हिसाब से?
मेरे हिसाब से जो समझे बंदा एक कहीं 20 या 25 किलोमीटर दूर से आ रहा है तो उसको ना daily up and down travel करने के लिए तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो इस हिसाब से वो रेंटल पे करेगा तो बहुत अच्छा रहेगा, ताकि उसको गाड़ी उसके घर के पास ही मिल जाएगी और रेंटल जो है वो पे कर सकता है वो उसी हिसाब से।
जी बिल्कुल जी, बिल्कुल जी। सो गाइस, हमने भैया को नहीं नहीं पूछ पाया या आप कुछ नहीं जान पाए, आप मुझे कमेंट कीजिए, कमेंट में आपको रिप्लाई कर दूंगा। और ये भैया ने इतना बढ़िया से एक्सप्लेन किया हुआ है, भैया के लिए एक लाइक ज़रूर कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद भैया आपको। और गाइस, joining के लिए आपको जो नंबर यहाँ पे ब्लिंक हो रहा है उस नंबर पे आप miss call कीजिएगा, कंपनी का तरफ से खुद, खुद ही कॉल बैक आ जाएगा। और यहाँ पे अभी बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, इससे बढ़िया आपको कहीं नहीं मिलता है। सो गाइस, ये वीडियो यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।